नमस्कार दोस्तों, हमारे Online Tuition Adda चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, बिल्कुल शुरुआत से अंग्रेजी पढ़ना, लिखना और बोलना कैसे सीखें, इसके लिए आपको english के छोटे-छोटे स्टोरी को पढ़ना होगा। हाँ दोस्तों, और वो भी कैसे, एक-एक शब्दों को खूब ध्यान से दोस्तों प्रोनाउंस करना आपको सीखना होगा, उसका वर्ड मीनिंग क्या होगा और कौन से सेंटेंस का हिंदी में मतलब क्या होगा। तो आज की इस क्लास में दोस्तों मैं एक-एक शब्दों को लिख-लिख कर, क्योंकि लिखा हुआ चीज़ दिमाग में अधिक समय तक रहता है, तो मैं एक-एक शब्दों को लिख-लिख कर और उसके वर्ड मीनिंग के साथ उसको मैं ट्रांसलेट करके पूरे छोटे-छोटे ग्रामर के साथ मैं एक्सप्लेन करूंगा। तो दोस्तों यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी मेरा वीडियो अपलोड हो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के हुए इस क्लास को हम लोग शुरू करते हैं। खूब ध्यान से दोस्तों एक एक शब्द को खूब आराम से हम लोग पढ़ेंगे, एक एक वर्ड को मैं प्रोनाउंस करके आपको पढ़ना सिखाऊंगा, उसका वर्ड मीनिंग मैं लिखूंगा, लिख लिख कर मैं एक एक चीज़ बताने वाला हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पे है दोस्तों टी एच ई, इसको हम लोग द पढ़ें कि दी पढ़ें, यह डिसाइड करता है इसके बाद वाला शब्द। तो इसके बाद वाला जो वर्ड है एलिफेंट है, जो कि ई से स्टार्ट है, भवेल वर्ड से, भवेल लेटर से स्टार्ट है। यह वर्ड जो है भवेल लेटर से स्टार्ट है, शुरू है। जब कोई भी वर्ड भवेल से शुरू हो और उसका उच्चारण भी स्वर वर्ण से सु-, मतलब हो, जैसे एलिफेंट हम लोग ऐसा ही ना लिखते हैं। अब जरूरी नहीं है कि भवेल से शुरू होगा तो उसका उच्चारण स्वर वर्ण के रूप में ही होगा। जैसे हम लोग लिखते हैं यू, यूनियन, ऐसे देखिए यहाँ पे यूनियन हम लोग लिखते हैं ना, तो देखिए य से शुरू होता है, तो यहाँ पे इसके पहले हम लोग अगर टी एच ई लिखा रहेगा तो द ही पढ़ेंगे। यही चीज़ मैं बता रहा था, वो प्रोनाउंसिएशन का मैं क्लास स्पेशल करा दूंगा। देखिए यहाँ पे तो इसको हम लोग पढ़ेंगे दी, क्या पढ़ेंगे दी। जब यहाँ पे भवेल दिख जाए तो दी पढ़ेंगे और कॉन्सोनेंट हो तो द पढ़ेंगे, ठीक है। तो the elephant, elephant इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे, E L E P H A N T को पढ़ेंगे एलिफेंट। एलिफेंट मीन्स होता है हाथी, लेकिन यहाँ पे देखिए हाथी में भी तो मेल और फीमेल होता है। अब देखिए एंड, ये एंड का साइन है, ऐसे एंड का साइन है, एंड मीन्स क्या होता है और, ठीक है। तो and H E R her, F R I E N D S friends यानी दोस्त, यहाँ पे प्लूरल फॉर्म में हो जाएगा दोस्तों, फ्रेंड्स मीन्स क्या होगा दोस्तों। तो देखिए हर फ्रेंड यानी जो यहाँ पे एलिफेंट है ना वो क्या है, फीमेल है, यानी जिसको हम लोग हाथिनी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, हाथिनी बोलते हैं, ठीक है।
तो the elephant and her friends, हथनी और उसके मित्र दोस्त, ऐसे आप इसका हिंदी निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे यहाँ से इस स्टोरी को हम लोग शुरू करते हैं। बहुत मज़ेदार कहानी है दोस्तों। देखिए यहाँ पर लिखा है O N C E once, once U P O N upon T. देखिए वंस अपॉन अ, ए को हम लोग यहाँ पे अ पढ़ेंगे, ठीक है, ए को अ पढ़ेंगे, ए नहीं अ, T I M A time, once upon a time, एक बार की बात है। देखिए पूरे का हिंदी क्या होगा, एक बार की बात है, ऐसे बोलेंगे, एक बार की बात है, ठीक है। एक साथ ऐसे लिखा रहे कहीं पर भी वंस अपॉन अ टाइम, तो उसका हिंदी क्या, एक बार की बात है। क्या बात है, देखिए यहाँ पे a lone, L O N E lone, elephant made her way, W A Y way, ठीक है। देखिए जो जो आसान आसान शब्द है ना, मैं उसको डायरेक्ट प्रोनाउंस कर दे रहा हूँ। जो कठिन शब्द है, जो नए शब्द है आपके लिए, उसको मैं लिख कर उसका वर्ड मीनिंग, वर्ड मीनिंग तो सबका बताऊंगा, ट्रांसलेट तो सबको करूंगा, लेकिन उस पर ज़्यादा फोकस करना है ताकि आप नए नए शब्दों को अच्छे तरीके से सीखेंगे तो फिर आगे आपका इंग्लिश इंप्रूव होगा और अच्छे से आप इंग्लिश पढ़ना लिखना और बोलना आसानी से सीख पाएंगे, ठीक ना। तो देखिए कह रहा है कि a lone elephant made her way, way into, I N T O, into a strange, क्या पढ़ेंगे इसको हम लोग, S T R A N G को पढ़ेंगे strange, strange, F O R E S T, forest, क्या पढ़ेंगे, forest, strange forest, forest means हो जाएगा जंगल, क्या हो जाएगा, जंगल। यहाँ पे पेन का कलर थोड़ा सा डार्क ले लेते हैं ताकि आपको और अच्छे से दिखे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जंगल, फॉरेस्ट मीन्स स्ट्रेंज मीन्स होता है अनजान, क्या होता है, अनजान, मतलब जिस चीज, जिस जगह के बारे में, जिस चीज के बारे में आप नहीं जानते उसे स्ट्रेंज है, ठीक ना, अनजान। तो एक बार की बात है, और लॉन, लॉन मीन्स होता है अकेला, लॉन मीन्स क्या होगा, अकेला या अकेली, ठीक ना, अकेला या अकेली। अ लोन एलिफेंट, एक अकेली हथनी, एक बार की बात है, एक अकेली हथनी made her way, made her way means मतलब रास्ता, अ, चले जाना, ठीक ना, इस तरीके से made her way into a strange forest, एक अनजान जंगल में चली जाती है। एक हथनी, एक बार की बात है कि एक हथनी एक अनजान जंगल में चली जाती है, जिस जंगल से वो परिचित नहीं है, एक नए जंगल में वो अनजान जंगल में चली जाती है। उसके बाद देखिए क्या होता है, It was new to her, it was new, new means क्या हो जाएगा? नया, टू हर यानी उसके लिए, यह उसके लिए नया था। जिस जंगल में वो जाती है अनजान था, स्ट्रेंज था, उसके लिए वह क्या था? नया था। इट वाज न्यू, यह नया था, टू हर उसके लिए, किसके लिए? एलिफेंट के लिए, ठीक है। एंड शी, एंड मीन्स हो जाएगा और, शी, शी मीन्स वह। अब देखिए यहाँ पे सी हथनी के लिए यूज किया है सी, सी देखिए मैं स्टार्टिंग में ऊपर ही बताया हूँ कि हर फ्रेंड यानी हर फ्रेंड लिखा था, इसका मतलब हथनी के लिए यूज किया है, एलिफेंट जो है फीमेल है, ठीक है। एंड शी और वह, she was looking to make, make देखिए M A K E make, C A K E cake, F A K E fake, इस तरीके का जो भी वर्ड आपको मिलेगा इसी तरीके से पढ़ना है। Cake, make, fake, made, let, hate, समझ रहे हैं ना। चलिए तो इसको हटाकर हम लोग देखते हैं। And she was looking to make friends, और वह, एंड मीन्स और हो जाएगा, सी मीन्स वह, वाज लुकिंग, लुकिंग मीन्स तलाश करना, देखना, खोजना, ठीक ना। She was looking to make friend, वह दोस्त बनाना चाहती थी, वह दोस्त की तलाश कर रही थी, दोस्त खोज रही थी, ठीक ना, देख रही थी कि कोई दोस्त उसको मिल जाए, ठीक है। शी अप्रोच्ड, देखिए A double P R O A C H E D, इसको हम लोग पढ़ेंगे अप्रोच्ड। अप्रोच्ड मीन्स होता है पहुंचना या पहुंच, ठीक है ना। अप्रोच्ड, सी अप्रोच्ड, वह पहुंची, पास्ट फॉर्म में है, ठीक ना। वह पहुंची, कहाँ पहुंची? अ मंकी एंड सेड, वह एक बंदर के पास पहुंची, पहुंची। मंकी मीन्स क्या हो जाएगा? बंदर। मंकी मीन्स क्या हो जाएगा? बंदर। एंड सेड और बोली, वह एक मंकर बंदे, बंदर के पास पहुंची और बोली, क्या बोली? हेलो मंकी, मंकी से क्या बोलती है? हेलो मंकी, हेलो बंदर, would you like to be my friend, क्या तुम मेरा दोस्त बनोगे? मंकी से पूछती है, बंदर से पूछती है, would you like, like would you like, क्या तुम बनना चाहोगे, पसंद करोगे, टू बी माय फ्रेंड, मेरा दोस्त, क्या तुम मेरा दोस्त बनना चाहोगे, ठीक ना, ऐसे पूछती है वो बंदर से, ठीक है। द मंकी, देखिए यहाँ पे द पढ़ेंगे लेकिन एलिफेंट के पहले रहता था दी पढ़ते, ठीक ना। द मंकी सेड, बंदर बोला, क्या बोला? द मंकी सेड, बंदर, बंदर बोला, क्या बोलता है बंदर? देखिए, you are to big to swing like me. देखिए स्विंग मीन्स होता है झूलना, स्विंग मीन्स क्या होता है? झूलना, जैसे बंदर झूलता है ना डाल पकड़ के, तो स्विंग। कह रहा कि you are too big to swing like me, तुम मेरे जैसा झूलने में झूल नहीं सकते हो, इतने बड़े हो। देखिए यू आर टू बिग, तुम इतने बड़े हो, टू स्विंग लाइक मी, मेरे जैसा झूलने के लिए। मतलब देखिए यहाँ पे इसका अर्थ क्या निकल रहा है, खूब ध्यान से समझिए। ये आपको कुछ अजीब सा लग रहा होगा। देखिए you are too big to swing like me, इसका देखिए कैसे स्विंग लाइक मी, यानी तुम मेरे जैसे झूलने के लिए बहुत बड़े हो, ऐसे बोल सकते हैं। तुम मेरे लिए मेरे जैसे झूलने में, झूलने के लिए बहुत बड़े हो, ठीक ना। यहाँ पे ये अर्थ निकलेगा यू आर टू बिग, तुम बहुत बड़े हो, टू स्विंग लाइक मी, मेरे जैसे झूलने के लिए। यानी कहने का मतलब कि तुम इतने बड़े हो कि मेरे जैसे झूल नहीं सकते हो, ये चीज बंदर बोल रहा है, ठीक है। So I can't be your friend, can't इसको कैन नोट भी बोला जाता है, ठीक है ना, कैन नोट। तो कह रहा है कि सो इसलिए, सो मीन्स क्या हो जाएगा, इसलिए, I can't be your friend, इसलिए मैं तुम्हारा दोस्त, तुम्हारी दोस्त नहीं बन सकता हूँ, इसलिए मैं तुम्हारी दोस्त नहीं बन सकता हूँ। हर कोई चाहता है कि दोस्ती ऐसे करें कि साथ में रहे और मेरे अपने जैसे हो, हर कोई अपने जैसे दोस्ती ब-, करना चाहता है, ठीक ना। चलिए इसके बाद देखिए यहाँ पे the elephant then went to a rabbit, R A double B I T, rabbit, and asked the same question, Q U E S T I O N को क्या पढ़ेंगे, क्वेश्चन। क्वेश्चन में का प्रश्न, क्या हो जाएगा प्रश्न। रैबिट में हो जाएगा खरगोश, क्या हो जाएगा खरगोश, ठीक है। आस्क्ड मीन्स होता है पूछना, आस्क्ड मीन्स क्या होगा पूछना। एलिफेंट मीन्स हाथी आपको पता ही है। देन मीन्स तब। देखिए अब इसका अर्थ हम लोग निकालेंगे। यहाँ पे लिखा है दी एलिफेंट हाथ हथिनी, देन वेंट तब गई, कहाँ पे गई हथिनी, तब गई, उसके बाद गई, कहाँ पे गई, टू अ रैबिट एक खरगोश के पास। तब हथनी एक खरगोश के पास गई, एंड आस्क्ड और बोली, पूछी, क्या पूछी, द सेम क्वेश्चन वही प्रश्न। तब हथनी एक खरगोश के पास गई और वही प्रश्न उससे भी पूछी जो मंकी से पूछी थी, ठीक है।
द रैबिट सेड, खरगोश ने कहा। किसने? खरगोश। रैबिट मीन्स क्या हो जाएगा? खरगोश। तो खरगोश ने कहा, क्या कहा? देखिए खरगोश क्या कहता है, you are too big to fit in my burrow. ठीक है, ब्यूरो मीन्स होता है बिल। क्या हो जाएगा यहाँ पे? बिल, जिसमें खरगोश रहता है, अपने बिल में रहता है ना, खरगोश बिल बनाकर रहता है। तो खरगोश क्या कहा कि you are too big, you are too big to fit in my burrow. तुम मेरे बिल में, अ, मतलब कि तुम मेरे बिल में नहीं समा सकते हो, इतने बड़े हो। खरगोश क्या कहता है, यू आर टू बिग, तुम इतने बड़े हो कि फिट इन माई ब्यूरो, कि तुम मेरे बिल में समा पाओ, तुम इतने बड़े हो कि तुम मेरे बिल में नहीं समा सकते हो, ठीक ना, ऐसा बोलता है। चलिए उसके बाद देखिए क्या होता है, so I can't be your friend, इसलिए मैं तुम्हारी दोस्त नहीं बन सकता हूँ, मैं तुम्हारा दोस्त नहीं बन सकता हूँ। The elephant also went to the frog in the pond and asked the same question. करे कि द एलिफेंट मतलब कि हथनी, वो जो हथनी थी, the elephant also went to the frog. Frog means क्या हो जाएगा? मेढक। फ्रॉग मीन्स हो जाएगा मेढक। अल्सो मीन्स हो जाएगा भी, ठीक है, अल्सो मीन्स हो जाएगा भी। पॉन्ड मीन्स हो जाएगा तालाब, क्या हो जाएगा? तालाब, ठीक है। आस्क द सेम क्वेश्चन, देखिए द एलिफेंट अल्सो वेंट, हाथी गई, कहाँ पर गई? टू द फ्रॉग, मेढक के पास भी गई। हाथनी जो थी, हथनी जो थी वह मेढक के पास भी गई, ठीक ना। अल्सो मतलब भी होता है, मेढक के पास भी गई। इन द पॉन्ड, तालाब में, जहां पे तालाब में मेढक रहता, रह रहा था वहां पर गई। And asked the same question, और वही प्रश्न पूछी, वहां पर भी जाकर वही प्रश्न पूछी। द फ्रॉग रिप्लाइड, मेढक ने जवाब दिया। मेढक ने क्या जवाब दिया? रिप्लाइड मीन्स होता है जवाब देना, ठीक ना, जवाब देना। तो मेढक ने जवाब दिया, you are too heavy to jumps, sorry jump as high as me. देखिए वो क्या जवाब देता है कि you are too heavy to jump as high as me, तुम मेरे जैसा कूद सको, इतना भारी हो कि तुम मेरे जैसा नहीं कूद सकते। यू आर टू हेवी, तुम इतना भारी हो, to jumps as high as me, कि मेरे जैसा तुम कूद पाओ। तुम भारी हो इसलिए तुम मेरे जैसा नहीं कूद सकते हो। ऐसा देखिए एक फ्रेजल वर्ड है दोस्तों, सेंटेंस है, इसलिए इसका अर्थ लिखने के अनुसार डायरेक्ट आप निकालेंगे तो नहीं निकल पाएगा। मतलब कि तुम इतना भारी हो कि मेरे जैसा कूद नहीं सकते हो, ठीक ना। या दूसरे तरीके से आप बोल सकते हैं तुम इतना भारी हो कि तुम मेरे जैसा कूद पाओ, बहुत भारी हो इसलिए नहीं कूद सकते हो, ठीक है। So I can't be your friend, इसलिए मैं तुम्हारा दोस्त नहीं बन सकता हूँ। देखिए तीनों इन-, इनकार कर दिए, ब-, मंकी भी, यहाँ पे, अ, रैबिट भी और फ्रॉग, ठीक है, तीनों ने इनकार कर दिया दोस्त बनने से। The elephant was really sad because, B E C A U S E को बोलेंगे because she couldn't make friends. The elephant हथनी वाज रियली, रियली में सच में, वास्तव में या सच में, रियली में क्या हो जाएगा वास्तव में या सच में बोल सकते हैं। रियली सैड बहुत उदास हो गई थी वास्तव में, यानी सच में बहुत उदास हो गई थी। बिकॉज क्योंकि, बिकॉज मीन्स क्या हो जाएगा क्योंकि, शी कुडंट मेक फ्रेंड क्योंकि वह दोस्त नहीं बना सकी। एक तो नए, अ, जंगल में गई थी, वहां पे दोस्त नहीं बना सकी इसलिए बहुत उदास थी। देन तब, वन डे एक दिन, वन डे मीन्स क्या हो जाएगा एक दिन, she saw all the animals running deeper into the, the forest. एक दिन, तब एक दिन, शी सॉ उसने देखी, मतलब वह देखी, क्या देखी, ऑल द एनिमल्स सभी जानवर, running deeper into the forest जंगल में भाग रहे थे, जंगल के भीतर जा रहे थे। डीपर मीन्स क्या होता है जंगल के भीतर छिपना, ठीक है ना। डीपर इनटू द फॉरेस्ट जंगल में भाग रहे थे, जा रहे थे सभी जानवर। And she asked a bear what the fuss was about, और सी एंड मीन्स क्या हो जाएगा और शी आस्क्ड अ बियर, और वह एक भालू से पूछी, एक भालू को रोक कर वह पूछी, हथनी पूछी, क्या पूछी, what the fuss was about, मतलब क्या बात है, क्या हुआ है। वह एक भालू से, बियर से पूछी हथनी ने।
The bear said, भालू बोला, भालू ने कहा, क्या कहा? The lion is on the loose, the lion is on the loose यानी जो शेर है वह मुक्त है, फ्री है, ठीक ना, मुक्त, लूज मीन्स क्या है, मुक्त है। They are running from him to save themselves, कह रहे कि दे आर रनिंग, वे लोग दौड़ रहे हैं, फ्रॉम हिम उससे मतलब भाग रहे हैं। शेर जो है मुक्त है, इसलिए सभी लोग भाग रहे हैं उससे बचने के लिए। समझ रहे हैं यहाँ पे कह रहा है कि the lion is on the loose, शेर जो है मुक्त है, फ्री है, दहाड़ रहा है शिकार करने के लिए, ठीक है ना। They are running from him to save themselves, माने अपने आप को बचाने के लिए उससे सब लोग भाग रहे हैं, जितने जानवर हैं ये सभी भाग रहे हैं। The elephant went up to the lion and said, हथनी शेर के पास गई, करके वेंट अप, वह गई किसके पास, टू द लायन, शेर के पास, एंड सेड और बोली, हथनी जो थी शेर के पास गई और बोली, please don't hurt these innocent, क्या पढ़ेंगे इसको हम लोग, innocent, innocent people. Please miss हो जाएगा कृपया, क्या हो जाएगा कृपया, कृपया, डोंट हर्ट मतलब कि चोट मत पहुंचाओ, हर्ट मीन्स क्या हो जाएगा चोट, हर्ट इसको पढ़ेंगे हर्ट, हर्ट मीन्स हो जाएगा चोट। Don't hurt these innocent, innocent means हो जाएगा निर्दोष, इनोसेंट मीन्स हो जाएगा निर्दोष यानी जिसमें कोई दोष ना हो, इनोसेंट पीपल या निर्दोष लोग, कृपया इन निर्दोष लोगों को चोट मत पहुंचाओ, ऐसा जाकर रिक्वेस्ट किया हथनी ने शेर के पास। प्लीज लीव देम अलोन, कृपया उन लोगों को छोड़ दो, ऐसा बोले, leave them, leave them alone माने उन लोगों को छोड़ दो। द लायन स्कॉफ्ड, क्या बोलेंगे, S C O double F E D को हम लोग पढ़ेंगे स्कॉफ्ड। देखिए स्कॉफ्ड मीन्स होता है हँसी, मतलब मजाक उड़ाना, किसी का मजाक उड़ाना, ठीक ना, हँसी उड़ाना, मजाक उड़ाना। तो द लायन स्कॉफ्ड, शेर ने मजाक उड़ाया, एंड आस्क्ड द एलिफेंट, और हथनी से बोला, आस्क्ड यानी बोला, उससे क्या बोला, टू मूव असाइड, मेरे रास्ते से हट जाओ। असाइड मीन्स क्या होता है, मतलब हट जाना, टू मूव असाइड मेरे रास्ते से हट जाना, तुम मेरे रास्ते से क्या करो, हट जाओ, ऐसे मजाक उड़ाते हुए शेर ने हथनी से कहा। देखिए उसके बाद क्या होता है, then the elephant got angry and pushed the lion with all her might.
तब the elephant मतलब कि जो हथनी थी, गॉट एंग्री, क्रोधित हो गई, and pushed the lion with all her might injuring him, और पूरे ताकत, माइट मीन्स क्या होता है ताकत, ऑल हर माइट यानी पूरी अपनी पूरी ताकत से, पुश द लायन, शेर को धक्का दी, उसको धक्का दी जोर से, पूरे ताकत से, ठीक है, और उसको घायल कर दी। इंजूरिंग में क्या होता है घायल करना, इंजूरिंग में क्या होता है घायल, और उसको धक्का देकर क्या कर दी, घायल कर दी। All the other animal came out slowly and started to rejoice about the lions. कह रहा है कि यहाँ पे देखिए, यहाँ समझ लीजिए, ऑल द अदर एनिमल, और भी जो अन्य जानवर थे, केम आउट बाहर आने लगे, स्लोली धीरे धीरे, एंड स्टार्टेड टू रिजॉइस और हंसने लगे, ठीक ना, हंसी उड़ाने लगे, अबाउट द लायंस डिफिट। देखिए डिफिट मीन्स होता हार, यानी शेर के हार पर सभी जानवर बाहर आने लगे, जो छुप रहे थे, भाग रहे थे, जंगल में छुप रहे थे, वो सभी बाहर आने लगे और इस पर हंसने लगे। They went to the elephant, they went to the elephant and said to her, वे सभी जानवर जो थे उसके बारे में, दे मतलब वे लोग, वेंट टू द एलिफेंट हाथी के पास गए, एंड शेड और बोले, टू हर उससे क्या बोले, you are just the right size to be our friend, कह रहे कि you are just the right size to be our friend, तुम हम लोगों के मित्र बनने के लिए सही आकार के हो, यानी तुम्हारा आकार बड़ा है तभी तुम इस शेर को धक्का देकर घायल कर दिए हो, इसलिए मेरे मित्र के लिए तुम्हारा आकार कैसा है, सही है, ठीक है ना। इस कहानी से क्या सीख मिलती है दोस्तों, मोरल ऑफ द स्टोरी, कहानी का जो नैतिक है सीख है क्या है, a person's size does not determine their worth. Worth means हो जाएगा कीमत, क्या हो जाएगा कीमत, डिटरमाइंड मीन्स हो जाएगा निर्धारित करना, निर्धारित, ठीक ना, निर्धारित। तो कह रहा है कि अ पर्सन साइज, व्यक्ति का जो आकार होता है, डज नॉट डिटरमाइंड निर्धारित नहीं करता है, देयर वर्थ उनकी कीमत। किसी व्यक्ति का आकार आकृति देखकर उसका कीमत आप निर्धारित नहीं कर सकते हैं कि ये इतना कीमती है या ये बेकार है या छोटा है बड़ा, ऐसा नहीं कर सकते हैं। जब तक उसके बारे में, उसके, उसके ताकत के बारे में नहीं जानेंगे तब तक आप उसको क्रिटिसाइज नहीं कर सकते हैं, आप उसको जो है, अ, ये नहीं कर सकते हैं कि ये मतलब कि अच्छा नहीं है। जैसे कि सब जानवरों ने हाथी को रिजेक्ट कर दिया था कि नहीं, तुम मेरे मित्र बनने के लिए फिट नहीं हो, तुम मेरे बिल में नहीं समा सकते हो, तुम मेरे जैसे झूल नहीं सकते हो। लेकिन वहाँ पे वो हथनी जो थी सबकी जान बचाई, जिससे उन लोगों को ये पता लग गया कि नहीं, साइज जो है ऐसा नहीं है कि मित्र जो है वो सेम होना चाहिए। मित्र किसी को भी बनाया जा सकता है जो सच्चा दिल का हो और समय पर काम आने वाला हो। तो दोस्तों आज का यह english का स्टोरी आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार हैं या पुराने ही हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो देर किस बात की दोस्तों, सब्सक्राइब कर लीजिए ना। क्या आपका पैसा लगता है? नहीं लगता है, बिल्कुल फ्री में। केवल सब्सक्राइब बटन पे दबा के बगल में आएगा घंटी, उस पे दबाइएगा तो ऑप्शन आएगा ऑल, ठीक है ना, इस तरीके से तो ऑल पे दबा देना, बस इतना ही करना है, आपको रेगुलर वीडियो मिलते रहेगा। तो चलिए दोस्तों आज क्लास यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद।